Hello friends, welcome to back Hamirpur study channel पर। आज की इस वीडियो में हम हमीरपुर बोर्ड का प्रीवियस पेपर डिस्कस करेंगे, जिसमें हम HP GK के क्वेश्चन कवर करेंगे। आपको पता होगा कि हिमाचल प्रदेश की सभी परीक्षाओं में HP GK के क्वेश्चन 90% रिपीट होते हैं, तो ये क्लास आने वाली सभी अपकमिंग परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इन फ्यूचर नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहें। चलिए शुरू करते हैं 41 क्वेश्चन से। तो इसमें यह पूछा गया कि हिमाचल प्रदेश की किस पहाड़ी श्रृंखला में परांगला दर्रा स्थित है? तो परांगला दर्रा, तो इसका सही आंसर होगा यानी Zanskar, option C. Question number 42, Himachal Pradesh के किस जिले में नागरू पहाड़ी चोटी स्थित है? तो नागरू पहाड़ी, तो इसका सही आंसर होगा यानी मंडी। और नागरू पहाड़ी की ऊंचाई कितनी है? 4400 मीटर। आइए बात करते हैं कुल्लू। तो कुल्लू में जैसे डिब्बी बोकरी पहाड़ी चोटी जिसकी ऊंचाई 6400 मीटर है। किन्नौर, किन्नौर में जैसे शीला चोटी जिसकी ऊंचाई 7025 मीटर है और ये सबसे ऊंची पहाड़ी चोटी है। लाहौल स्पीति, लाहौल स्पीति में जैसे मणिरंग चोटी जिसकी ऊंचाई 6597 मीटर। तो चलिए अगले क्वेश्चन पर, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में रहले पानी का सोता स्थित है? पहले तो यानी रले पानी का सोता ये ठंडे पानी का झरना है जो कि कुल्लू जिले में है। कुल्लू में कुछ और भी झरने हैं जैसे मणिकर्ण, वशिष्ठ, कसोल, खीरगंगा, ये सभी झरने गर्म पानी के झरने कुल्लू जिले में हैं। आइए बात करते हैं कांगड़ा की। तो कांगड़ा में जैसे भागसूनाथ झरना, ज्वालामुखी, कोपरा, सुलहा, ये सभी झरने ठंडे पानी के झरने कांगड़ा जिले में हैं। मंडी, मंडी में जैसे तत्ते पानी का झरना। शिमला, तो शिमला में जैसे जोरी झरना जो कि गर्म पानी का झरना शिमला जिले में है। शिमला में एक और झरना है जिसका नाम है यानी चैडविक झरना जो कि ठंडे पानी का झरना शिमला जिले में है। चलिए अगले क्वेश्चन पर, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मुकीला हिमनद स्थित है? मुकीला हिमनद, तो इसका सही आंसर क्या होगा? Lahaul Spiti, option A. Question number 45, Himachal Pradesh में बादल नदी किसकी सहायक नदी है? तो 45 का सही आंसर होगा यानी रावी। रावी की कुछ और सहायक नदियां हैं जैसे बांदल, तंतगरी, शतरानी, सियूल, साल। तो आइए बात करते हैं सतलुज की। तो सतलुज की सहायक नदियां जैसे स्पीति, बसपा नदी, ब्यास। तो ब्यास की सहायक नदियां जैसे बनेर, बाणगंगा, लूनी, पार्वती, सैंज, तीर्थन, हारला, उहुल। यमुना, तो यमुना की जैसे गिरी भी हैं, टोंस, पब्बर, आंध्रा।
चलिए अगले क्वेश्चन पर 47, नालागढ़ किसका पुराना नाम था? तो इसका सही आंसर होगा यानी 47 का हिंडूर यानी सोलन का। और बानेर किसका था यानी तो ये था यानी सुंदरनगर का। कहलूर तो ये था यानी बिलासपुर का। चलिए अगले क्वेश्चन पर 48 पर, हिमाचल प्रदेश में उन्नीस सौ छप्पन में गठित प्रादेशिक काउंसिल का सभापति किसे चुना गया था? तो 48 का जो सही आंसर होगा यानी ठाकुर कर्म सिंह, ऑप्शन सी। आइए बात करते हैं ठाकुर रामलाल की। तो ये हिमाचल प्रदेश के यानी दूसरे मुख्यमंत्री थे और ये शिमला जिले से संबंधित थे। इन और ये हिमाचल प्रदेश के दूसरे मुख्यमंत्री अट्ठाईस जनवरी 1970 को बने थे। जयवंत राम, तो ये कौन थे? तो यानी ये हिमाचल प्रदेश के यानी प्रथम विधानसभा के अध्यक्ष थे। डॉक्टर वाई एस परमार, तो ये तो आपको पता होगा हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री थे। इन्होंने एक बुक लिखी है Himachal Pradesh its shape and state. चलिए अगले क्वेश्चन पर 49 पर, हिमाचल प्रदेश में मंडी विभाग कितने जिलों का बना है? तो मंडी, तो इसका सही आंसर होगा यानी five, option C. Question number fifty, Himachal Pradesh के प्रथम लोकायुक्त कौन थे? तो इसका सही आंसर होगा यानी न्यायाधीश T V R Tatachari, option A. तो चलिए अगले क्वेश्चन पर, हिमाचल प्रदेश में डॉक्टर वाई एस परमार किसान स्वरोजगार योजना किस वर्ष दाखिल की गई? तो इसका सही आंसर होगा यानी 2014 में, option D. Question number 52, निम्न में से कौन भारत का मशरूम शहर से प्रसिद्ध है? तो भारत का मशरूम, तो इसका सही आंसर होगा यानी सोलन। चलिए अगले क्वेश्चन पर, हिमाचल प्रदेश ने जल शक्ति नीति का गठन किस वर्ष किया? तो यह किया था यानी 2006 में। चलिए अगले क्वेश्चन पर, इसमें यह पूछा गया कि हिमाचल प्रदेश के किस जिले में बोटी भाषा बोली जाती है? तो बोटी भाषा यानी बोली जाती है लाहौल स्पीति में, option D. Question number 55, Himachal Pradesh में निम्न में से किसकी स्तुति के लिए सूही लोकगीत गाया गया था? तो यानी यह गीत गाया गया था यानी रानी नैना देवी, जो कि चंबा जिले से संबंधित हैं। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में। जय हिंद, जय हिमाचल।